आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो क्वेश्चन में कहा गया study the following information given in the paragraph carefully and answer the questions given below. हमें कहा गया there are 1000 student in a college, out of 1000 students some appeared in exam X, Y and Z while some did not, और कुछ ने अपीयर नहीं किया। The number of student not appeared in any exam, जो किसी भी एग्जाम में अपीयर नहीं किए वो किसके बराबर है, is equal to number of student appeared in exam Z only, जिन्होंने सिर्फ Z में अपीयर किया था उसके बराबर है। The number of student appeared in exam Y is 360। Ratio of number of student appeared in exam X and Y only to number of student appeared in exam Y and Z only is two ratio three. तो देखो हमें जो गिवन है, हम एक वेन डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं, तीन सर्कल ड्रॉ करेंगे हम। एक number of student appeared in X exam के लिए, एक हम बात करेंगे number of student appeared in Y exam के लिए, और एक हम बात करेंगे number of student appeared in Z exam. तो ये हमारे पास तीन सर्कल हो गए, नाम दे देते हैं कि ये एक्स के लिए मान लेते हैं, ये वाई के लिए, और ये हमने मान लिया कि जेड एग्जाम के लिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, हमें कहा गया है जो रेशियो है किस किस का, देखो रेशियो जो हमें गिवन है, हमें रेशियो गिवन है number of student appeared in exam X and Y only. X and Y only की बात करेंगे तो जो ये, ये सेक्शन जो है ये सिर्फ एक्स और वाई का है, इसका ratio plus Y and Z only. Y and Z की बात करें तो जो ये सेक्शन है इसकी बात हो रही है, तो इनका रेशियो हमें गिवन है देखो टू रेशियो थ्री। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर नंबर कितना होगा, यहाँ पर टू एक्स मान सकते हैं, तो फिर यहाँ पर थ्री एक्स हो जाएगा। ठीक है, आगे देखो क्वेश्चन कह रहा है हमें, आगे कहा गया है the number of student appeared in exams X and Z both is half of the number of student appeared in only exam Z. हम मान लेते हैं कि जेड, सिर्फ जेड एग्जाम देने वाले जो स्टूडेंट्स थे उनका जो नंबर है हमने मान लिया कि ए है उनका नंबर, टू ए मान लेते हैं। देखो तो उसका हाफ एक्स और जेड दोनों एग्जाम दिए थे, एक्स और जेड देखो ये जो सेक्शन है इन स्टूडेंट्स ने दिए होंगे, तो इसकी जो वैल्यू बताई गई है वो कितनी बताई गई है, ए वैल्यू बताई गई है, नंबर ऑफ student कितना है हमारे पास ए है। और देखो वाई में जो टोटल नंबर ऑफ student हमें बताया गया, देखो वाई में 360 है, तो कंप्लीट वाई सर्कल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 360 हो जाएगी। ठीक है, आगे देखो क्वेश्चन में कहा गया the number of student appeared in exam X only is 50% more. X only की बात करेंगे तो इस सेक्शन की बात हो रही है, ये 50% ज्यादा है किससे, number of student appeared in Y only. Y only की बात करें तो इस सेक्शन की बात हो रही है, इससे 50% ज्यादा है एक्स ओनली में।
आगे कह रहा है the number of student appeared in all the three exam, जिन्होंने तीनों एग्जाम दिए वो कितना है, 4% of the total number of student in the college. और टोटल नंबर ऑफ student कितने कॉलेज में, 1000 है, तो हम 1000 का 4% फाइंड आउट कर लेंगे। 1000 का 4% हमारे पास कितना आएगा, देखो दो जीरो से दो जीरो, फोर इंटू टेन करेंगे तो 40 स्टूडेंट्स आ गए। तो ऑल थ्री एग्जाम देने वाले कौन सा सेक्शन होगा, ये सेक्शन होगा जिन्होंने तीनों एग्जाम दिए, तो इसकी वैल्यू 40 गिवन हमें। अगर इसकी वैल्यू 40 और कंप्लीट की वैल्यू ए है तो इस सेक्शन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए माइनस फोर्टी हो जाएगी हमारे पास। आगे देखो इन्फॉर्मेशन की बात करें तो हमें कहा गया है the number of student who appeared in exam Y only is equal to number of student appeared in exam Y and Z only. Y and Z की बात करेंगे तो इस सेक्शन की बात हो रही है, मतलब थ्री एक्स student है वो इस सेक्शन के जो नंबर ऑफ student है उनके बराबर है, तो इसमें भी नंबर ऑफ student हमारे पास कितना आ गया, थ्री एक्स आ गया। अगर इसमें थ्री एक्स है तो इससे फिफ्टी परसेंट ज्यादा सिर्फ एक्स का है। देखो in exam X only is 50% more than number of student appeared in Y only, तो तीन एक्स से फिफ्टी परसेंट ज्यादा का मतलब हो गया थ्री एक्स का वन फिफ्टी परसेंट हो जाएगा X ओनली का। 50 से थ्री टाइम्स, 50 से टू टाइम्स काट दिया, थ्री एक्स इंटू थ्री करेंगे तो nine, nine x divide by two, nine x divide by two का मतलब हो गया four point five x, four point five x value आ गई हमारे पास। तो देखो हम x की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं कैसे, देखो इस कंप्लीट सर्कल की जो वैल्यू है वो 360 की वन है और हमारे पास सिर्फ x की ही टर्म में है जो ये, जो भी इसकी वैल्यूज है, या फिर 40 है हमारे पास। तो हम कह सकते हैं two x plus three x plus three x कितना हो गया, देखो तीन और तीन छह एक्स प्लस दो आठ x plus forty is equal to three sixty, eight x plus forty is equal to three sixty. Forty को दूसरी साइड लेके जाएंगे तो हम कह सकते हैं eight x is equal to तीन सौ बीस, वो माइनस का हो जाएगा, 8 से काट देते हैं तो एक्स को देखो एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, 320 को 8 से काट दिया 40 आ गया, एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, 40 आ गई। आगे हम ए की भी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। ए की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखो जिन्होंने सभी एग्जाम में अपीयर किया था, number of student who appeared in all exam की बात करेंगे। देखो जिन्होंने एक्स में भी किया, वाई में भी किया, जेड में भी किया, तो सभी वैल्यूज को हम ऐड कर लेते हैं। हम कह सकते हैं देखो four point five x plus two x plus three x plus three x, तीन और तीन छह और दो आठ, आठ और चार बारह और बारह पॉइंट पाँच हो गया। हम कह सकते हैं बारह पॉइंट पाँच एक्स प्लस देखो प्लस फोर्टी कर लेते हैं, forty plus A minus forty की बात करेंगे, ए माइनस फोर्टी प्लस देखो टू ए की बात करेंगे, टू ए, तो ये तो वो student हो गए जिन्होंने एग्जाम दिया, प्लस अगर हमारे पास नंबर ऑफ student आ जाए जिन्होंने एग्जाम नहीं दिया तो हम किसके इक्वल पुट कर सकते हैं, 1000 के इक्वल पुट करते, कर सकते हैं, क्योंकि टोटल स्टूडेंट्स हमारे पास कितने हैं, 1000 है। ठीक है, अब देखो 1000 है तो अगर हम बात करें जिन्होंने एग्जाम नहीं किया, नहीं दिया उनकी बात करें, not appeared in any exam is equal to number of student who appeared in exam Z only. जिन्होंने जेड में अपीयर किया था सिर्फ जेड में, उनके बराबर है जिन्होंने किसी भी एग्जाम में अपीयर नहीं किया। तो जेड में सिर्फ जेड में टू ए ने अपीयर किया था, तो जिन्होंने अपीयर नहीं, नहीं किया वो कितने होंगे, टू ए होंगे। तो यहां से हम कह सकते हैं बारह पॉइंट पांच मल्टीप्लाई बाई एक्स कितना हो जाएगा हमारे पास, एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी है 40, तो 12.5 मल्टीप्लाई बाय 40 कर देंगे हम, 12.5 मल्टीप्लाई बाय 40 प्लस देखो माइनस फोर्टी से प्लस फोर्टी कैंसिल आउट हो गया, two A plus two A four A plus A five A is equal to one thousand होगा। देखो तो 12.5 इंटू फोर्टी करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, देखो एक सौ पच्चीस इंटू चालीस पाँच हजार, एक एक पॉइंट के बाद डेसिमल लगाना है तो 500 बचेगा हमारे पास, 500 प्लस पाँच A is equal to one thousand आ गया। देखो तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि five A is equal to one thousand minus five hundred, तो फाइव ए की वैल्यू कितनी आ गई, 500 आ गई। अगर ए की बात करें तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, 100 आ जाएगी। हमसे देखो क्वेश्चन में पूछा गया है how many students appeared in two exams only, सिर्फ दो एग्जाम में अपीयर करने वाले कौन से थे। देखो टू एक्स student थे एक तो जिन्होंने एक्स और वाई में ही अपीयर किया था, सिर्फ और एक्स, सिर्फ एक्स और वाई में किया। अगर हम बात करें थ्री एक्स की तो इन्होंने देखो वाई और सिर्फ वाई और जेड में किया। और बात करें ए माइनस फोर्टी भी ऐसे student थे जिन्होंने सिर्फ एक्स और जेड में किया था। इसके अलावा फोर्टी बचा, इन्होंने तो देखो तीनों एग्जाम में अपीयर किया था, सिर्फ टू में नहीं किया। फोर पॉइंट फाइव एक्स की बात करें तो इन्होंने तो सिर्फ एक्स में किया था, वाई और जेड में नहीं किया। इधर थ्री एक्स की बात करें तो एक्स और जेड में नहीं किया, टू ए की बात करेंगे तो इन्होंने देखो एक्स और वाई में नहीं किया। तो हमारे पास student who appeared in only two exam कितना आ गया, two X plus three X plus A minus forty. तो हम बात कर लेंगे student who appeared in only two exam, student who appeared in only two exams की बात करेंगे हम, इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, देखो two X plus three X plus A minus forty है हमारे पास, तो two X plus three X five X हो गया plus A minus forty, A की वैल्यू हंड्रेड है, माइनस फोर्टी कितना हो गया सिक्सटी। अगर एक्स की भी वैल्यू पुट कर दे, एक्स की वैल्यू हमारे पास देखो फोर्टी है, तो फोर्टी इंटू फाइव करेंगे हमारे पास कितना आ गया two hundred plus sixty is equal to कितना आ गया टू सिक्सटी आ गया। तो हमारा आंसर कितना हो जाएगा टू सिक्सटी ऐसे स्टूडेंट्स थे हमारे पास जिन्होंने सिर्फ दो एग्जाम में अपीयर किया था। अब देखो ऑप्शन फोर में हमें टू सिक्सटी गिवन है, so option four will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।